अब लो फ्रेंड्स बीना की दुनिया में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए एक और मफलर का डिजाइन लेकर आए हूं यह डिजाइन हमारा स्ट्रेचिबल है और इसके लिए हमें दू सलाइएं एक छे नंबर की सलाइए और एक बारा नंबर की सलाइए हूं और तू के मल्टपल से फंदे डालने हैं इस डिजाइन को आप फ्रेंट्स सॉल में स्टॉल में मफलर में किसी में भी डालेंगे बहुत सुन्दर दिखता है तो मैं इसे लाइट कलर में आपको बना कर फिर दिखाती हूं रिजाय में फ्रेंट्स से आपक्रना का अच उससे बुर्ण है और कि बाण नंबर को तरुक्षा और किल रिपेट करेंगें तेस़ यम बोर मनाते अच पर सेदा एक ऑटा ऑस सिधा यह कंटा सिधा एक ऑलता फिर एक ऑम झालता एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा फिर एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा एक सलाई हमने यह चे नंबर की सलाई से बुन लिया है अब फिर बारव नंबर की सलाई लगानी है और जो फंदा सीधा है उसे सीधा बना साना की सिर्धा फांदा सीधा अपने तरप यह लटा फंदा यह से उल्टा बीना है कि पंसी द उल्टा फंदे पह उल्टा है तो इतफंदना जीदेब बने सीधा फिंदत फंदे को मढदयी थो आज say Mum is change करनी एक क्वारना पछो तरह राए रखनी है वर catast रही तरह रखने डभनाट प्थैर रकनी है रखने है नंबर रको 7 नंबर रखो एक पतली और मोटी क्ते तो चहीं में 2016 इसे 1 खंदा चीस को ثू पनाना चीव सी ढङए फिर यह व्ही रहें वैसे ही रहे है वोड़ी फवन्हें को व्हलता बना को यक ब Advent本द यह रहे उजल्ट अप corazón को अपिव 투 अवर को लार अश्ण सु भिन खूलर यजनद फलट पर फिर ईक लिव दर आफ experts फिर वोक यंग दंद स ही दा लेदेन उपर आफी हो व्हों कर दो य अब फिर 12 ही बना के शीचनला, सीधे फं Ts momento सीधा बनाना था और फोल्टेव पने को फ्लीक बनाना है एक सीधा एक व्लीटा सीधा एग संदी एक फंद फॉल्टा एग कंद सीधा फिरेक फंद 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 फिरेक फंद फोल्डा कि अपिर चैनमर किसले से पहला पंदा सीधा है तो से सीधा बन देना है युट अपने को बनाना कि की इफने क्यों बनाना फिर विफ इनकर सिदा हो गुटादी फ्रा अविफ एंदा ते घुटा गादा बना थे पंदा सिदा एक फंदा उल्टा एक फंदा सीदह एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा You में तो रिपीट करते जाना है एक आँ बार हमें i'ma के बारइख्वारय सबनाने बाराद नम्बर की शलाई से कि शीदे हम्दे को सीधा हरुस्थे हम्दे को उल्टा बुनते जाना है और डूसी सलाई छे नमबर की सलाई से तो दिके फ्लूंस बणने के बाद ये ऐसे दिखते है ठोड़ा सा और बुनने के बाद ये बहुत है अच्छा दिखने लिग जाता है इस साइड से ऑफ दोनों साइड से ये एक जैसे दिखता है तो इन्हीं दो सलाईं को हमें रिपीट करते जाने एक बार हमें 12 नमबर के सलाई से बनाना है और एक बार 6 नमबर के सलाई से तो फिर बनाने के बाद यह ऐसे दिखने लगता है दोनों साइड से एक जैसे दिखता है तो फ्रेंड्स आप भी यह डिजैन अपने सॉल इस्टॉल या मफलर में डालेंगे तो बहुत इक उपसुरा दिखेगा तोनों साइड से यह बहुत सुन्दर दिखता है तो आप यह डिजैन बनाएं और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको यह डिजैन कैसे लगा थेंक यूँ